इस जीवन के अंदर मान सम्मान तो हर कोई प्राप्त करना चाहता है, लेकिन मान सम्मान प्राप्त करना हर किसी के बस की बात नहीं है, क्योंकि अक्सर कुछ लोग गलतियों की वजह से अपने मान सम्मान को खो देते हैं। यदि आपके जीवन के अंदर भी कोई ऐसी गलती हुई है जिसकी वजह से आपने अपने मान सम्मान को खो दिया है, तो यहाँ पर हम आपको कुछ टोटकों के बारे में बताने वाले हैं, जिसकी मदद से आप अपने खोए हुए मान सम्मान को फिर से प्राप्त कर सकते हैं या समाज की नज़र के अंदर आप फिर से ऊपर उठ सकते हैं। हर किसी के लिए जीवन के अंदर मान सम्मान और यश काफ़ी अधिक महत्वपूर्ण होता है, तो आपके लिए प्रस्तुत हैं कुछ सरल उपाय जिनको आप अपने रिस्क पर आजमा सकते हैं और फायदा उठा सकते हैं। नंबर वन, मान सम्मान पाने के उपाय काले धागे का प्रयोग करें। दोस्तों, यदि आपको समाज के अंदर मान सम्मान को प्राप्त करना है तो आपको काले धागे का प्रयोग करना होगा। आप अपने हाथ या पैर के अंदर काले धागे को बांध सकते हैं और ऐसा करने से आप बुरी नज़र से तो बचे ही रहेंगे। इसके अलावा आपको समाज के अंदर और परिवार के अंदर काफ़ी अधिक मान सम्मान भी मिलेगा। हालांकि अधिकतर लोग काले धागे को नज़र लगने से बचाने के लिए प्रयोग करते हैं। नंबर टू, जानवरों को डालें दाना। दोस्तों, यदि आप समाज के अंदर मान सम्मान प्राप्त करना चाहते हैं तो यह उपाय भी कर सकते हैं। इसके लिए कई तरह के अनाज को आपस में मिक्स करें और कबूतरों को डालें। रोजाना आप शुक्रवार के दिन ये प्रयोग कर सकते हैं, नहीं तो आप शनिवार के दिन भी यह प्रयोग कर सकते हैं। ऐसा करने से आपका मान सम्मान भी बढ़ता है और आपको बहुत अधिक पुण्य प्राप्त होता है, तो आप यह उपाय कर सकते हैं। नंबर थ्री, भगवान कृष्ण के मंत्रों का करें जाप। दोस्तों, यदि आप मान सम्मान प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको भगवान कृष्ण के मंत्रों का जाप रोजाना करना चाहिए। आप उनके कोई भी बीज मंत्र को चुन सकते हैं और उनका पूजा पाठ करें। ऐसा करने से आपको धीरे धीरे समाज के अंदर मान सम्मान मिलने लग जाएगा। यह एक बहुत ही सरल उपाय है जिसको करने से आपको काफ़ी अधिक फायदा होगा। यदि आपकी भक्ति से भगवान प्रसन्न हो जाते हैं तो फिर आपको अन्य किसी भी तरह के उपाय को करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस इसी एक ही उपाय की मदद से आपके सारे काम हो जाएंगे। नंबर फोर, बच्चे के दूध के दांत का उपाय। दोस्तों, मान सम्मान के अंदर बच्चे के दूध का दांत काफ़ी अधिक उपयोगी माना जाता है। यह एक प्रकार का टोटका होता है। जब बच्चे के दूध के दांत गिर जाते हैं तो उनको आपको उठा लेना है और साफ सुथरा करने के बाद चांदी के अंदर आपको उसको मंदवाना होगा। फिर इसको अपने गले के अंदर धारण करना होगा। यदि आप ऐसा करते हैं तो धीरे धीरे आपको मान सम्मान प्राप्त होने लग जाएगा।
यदि आपके लिए यह उपाय करना संभव नहीं है तो आप कोई दूसरा उपाय कर सकते हैं, जो कि आपको ठीक लगे या फिर सरल लगे। नंबर फाइव, दुर्गा सप्तशती के द्वादश, बारहवें अध्याय का रोजाना करें पाठ। मार्कंडेय पुराण के आधार पर दुर्गा सप्तशती के द्वादश अध्याय नामक अध्याय को त्रिदशोध्याय कहा जाता है और ये दुर्गा सप्तशती का अंतिम अध्याय होता है। इस अध्याय में माँ दुर्गा का महाकाली रूप का वर्णन किया गया है और यदि आप इसका पाठ करते हैं तो इसकी वजह से आपको माँ दुर्गा की कृपा प्राप्त होती है और आपको मान सम्मान भी मिलता है। तो आप समाज या घर के अंदर मान सम्मान प्राप्त करने के लिए यह उपाय भी कर सकते हैं। नंबर सेवन, समाज के अंदर मान सम्मान पाने के लिए पानी का उपाय। दोस्तों, समाज के अंदर मान सम्मान को प्राप्त करने के लिए आप पानी का उपाय भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना ये है कि रात को सोते समय पानी को एक बर्तन के अंदर रखें और उसके बाद उसको अपने सिराहने रख लें। फिर आप उस पानी को सुबह उठने के बाद घर से बाहर फेंक देना चाहिए। ऐसा करने से आपके ऊपर जो भी कष्ट होगा वो समाप्त हो जाएगा। यह उपाय आपको शनिवार के दिन करना चाहिए। ऐसा करने से आपको घर और बाहर भी मान सम्मान मिलेगा। यकीन नहीं आता है तो आप खुद ट्राई करके देख सकते हैं। नंबर एट, किया कराया के बारे में पता करें। कई बार क्या होता है कि आपका दुश्मन आपकी तरक्की रोकने के लिए आपके ऊपर कुछ भी उल्टा सीधा जादू टोना कर देता है, जिसका असर होने की वजह से आपका मान सम्मान चला जाता है। तो इस तरह की चीज़ें यदि आपको लगती हैं तो आपको इसके बारे में सबसे पहले किसी ज्योतिषी से पता करना होगा। और एक बार यदि आपको इसके बारे में पता चल जाता है तो आपको इसका उपाय करवाना चाहिए। ऐसा करने से आपका मान सम्मान वापस लौट आएगा। वैसे भी आजकल एक दूसरे की तरक्की से जलने वाले लोग बहुत होते हैं, उनका और कुछ तो बस चलता नहीं है, तो वे जादू टोने की मदद से आपकी तरक्की को रोकने की कोशिश करने लग जाते हैं। नंबर नाइन, करें सूर्य की पूजा। यदि आपको मान सम्मान प्राप्त करना है तो सूर्य की पूजा करनी चाहिए। सूर्य की पूजा करना सबसे अधिक महत्वपूर्ण माना गया है। यह माना जाता है कि सूर्य की पूजा करने से मान सम्मान प्राप्त होता है। सूर्य को संसार की आत्मा माना जाता है। भगवान राम के बारे में ये कहा जाता है कि भगवान राम भी सूर्य की पूजा करते थे और सूर्य को अर्घ देने का कार्य भी करते थे। नंबर टेन, गाय की पूजा करने से होगा लाभ। दोस्तों, हमारे यहाँ पर गाय को माता माना जाता है और यदि आप गाय की पूजा करते हैं तो इससे भी लाभ होता है।
रोजाना गाय की पूजा करनी चाहिए और उसको रोटी खिलानी चाहिए। ऐसा करने से आपके बिगड़े काम बनने लग जाएंगे और आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। यह एक बहुत ही आसान उपाय है जिसको आप कर सकते हैं। नंबर 11 बरगद के पेड़ की करें पूजा। बरगद के पेड़ की पूजा करने से भी मान सम्मान की प्राप्ति होती है। बरगद के पेड़ के नीचे जल और कुमकुम को डालकर उसकी पूजा करने से काफ़ी अधिक फायदा होता है। नंबर 12 रविवार के दिन करें चंदन का तिलक। यदि आप रविवार के दिन बाहर जा रहे हैं तो आपको चंदन का तिलक करके घर से बाहर निकलना चाहिए। ऐसा यदि आप करते हैं तो इससे आपका मान सम्मान बढ़ता है और आपके बिगड़े काम भी बनने लग जाते हैं। यह एक छोटा सा उपाय है जिसका प्रयोग आप कर सकते हैं। नंबर 13 मछलियों को आटा डालें। यदि किसी की कुंडली के अंदर सूर्य कमजोर होता है तो उसको मान सम्मान नहीं मिलता है। यदि आपके साथ ऐसा हो रहा है तो आपको रोजाना मछलियों को आटा डालना चाहिए। यदि आप रोजाना ऐसा करते हैं तो इससे आपको मान सम्मान मिलेगा और समाज के अंदर आपकी बहुत अधिक इज्जत होगी। नंबर 14 गौरी शंकर रुद्राक्ष का प्रयोग। यदि आपको मान सम्मान चाहिए तो ये छोटा सा उपाय कर सकते हैं। आपको प्राप्त काल गौरी शंकर रुद्राक्ष को शिव जी के मंदिर के अंदर चढ़ा देना चाहिए और अपनी मनोकामना को भगवान को कहना चाहिए। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। यह एक छोटा सा उपाय है जिसका प्रयोग करके आप समाज के अंदर मान सम्मान को प्राप्त कर सकते हैं। नंबर 15 हनुमान जी को लाल फूल अर्पित करें। सबसे पहले मंगलवार के दिन को चुनें और लाल फूल को लेकर आएं। पांच फूल आप चुन सकते हैं, उसके बाद उनको हनुमान जी को अर्पित कर देना चाहिए। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पूर्ण होती है और जो भी मांग आप भगवान हनुमान से करते हैं वह पूरी हो जाती है। नंबर 16 बहते जल का प्रयोग। दोस्तों, यदि आपको मान सम्मान नहीं मिल रहा है तो यह उपाय आप कर सकते हैं। सबसे पहले आपको सूती वस्त्र में जटायुक्त नारियल बांधकर अपनी मनोकामना को कहते हुए जल के अंदर बहा देना होगा। यदि आप ऐसा करते हैं तो इससे आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाती है। नंबर 17 सफ़ेद चंदन का प्रयोग। यदि आपको समाज में मान सम्मान नहीं मिल रहा है तो आप सफ़ेद चंदन का प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए बिल्वपत्र पर सफ़ेद चंदन की बिंदी को आपको लगा देना होगा। उसके बाद अपनी मनोकामना को बोलते हुए शिवलिंग पर चढ़ा देना होगा। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। ध्यान दें, इसके अंदर आप जो बेलपत्र का प्रयोग कर रहे हैं वो कहीं से कटा फटा नहीं होना चाहिए, साफ सुथरा होना चाहिए, नहीं तो ये काम नहीं करेगा।
नंबर 18 गणेश जी का प्रयोग। यदि आप अपनी मनोकामना को पूर्ण करना चाहते हैं तो ये प्रयोग भी कर सकते हैं। इसके लिए रविवार के दिन पुष्य नक्षत्र के अंदर सफ़ेद आक की जड़ लाकर उससे गणेश जी की प्रतिमा को बना लेना चाहिए। फिर हवश्य खीर खाकर लाल कनेर के पुष्प और चंदन से गणेश जी की पूजा करें। उसके बाद गणेश जी के बीज मंत्र का 108 बार जाप करें। ऐसा करने से आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी। नंबर 19 नमक डालकर करें स्नान, होगा फायदा। यदि आप मान सम्मान को प्राप्त करना चाहते हैं तो नहाने के पानी के अंदर या तो थोड़ी सी हल्दी को डाल दें या फिर नमक को डालकर आपको स्नान करना चाहिए। ऐसा यदि आप रोजाना करते हैं तो इससे भी आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। नंबर 20 धन आगमन के करें उपाय। आजकल आपको पता ही है कि धन ही सब कुछ हो चुका है। धन के बिना कुछ भी नहीं होता है। धन के आगमन के लिए अमावस्या को पूरे घर की सफाई करें और उसके बाद मंदिर में धूप दीप देकर पूजा करें। माना जाता है कि ऐसा करने से आपके घर में धन का आगमन होता है। इसके अलावा भी धन के आगमन के बहुत सारे उपाय हैं, आप उनको कर सकते हैं। धन का आगमन घर के अंदर काफ़ी अधिक जरूरी होता है। इसका कारण ये है कि आपने देखा होगा कि जिन इंसानों के पास अधिक पैसा होता है उनको सबसे अधिक मान सम्मान दिया जाता है और जिन इंसानों के पास कोई भी पैसा नहीं होता है उनको कोई पूछता भी नहीं है। तो आपके पास मान सम्मान पाने के लिए अधिक पैसा का होना काफ़ी अधिक जरूरी हो जाता है।